इस कारिक्रम के पुन्यार जख हैं कोशाध्यक्ष, कपिल जैन, भंडारी, संदीप जैन, सैयूजक, सचिन जैन, पुनीद जैन, सुनील जैन, सदस्यगन, अतुल जैन, पंकर जैन, सुभाष जैन, कुनाल जैन, अजय जैन, मितेश जैन, नवीन जैन, महला मंडल प्रधान, कविता जैन, कोशाध्यक्ष, स्वा आज जो प्रभु चरण चुरे, ओम स्री महाविर जिनेंद्राया नर्गपत प्राप्ताय अर्गम निरुपाम्ति, ओम स्री चतुर विंसीते तंकर निर्वान छेत्रे व्यों अर्गम निरुपाम्ति, स्वाफ स्री भक्तांबर स्रोत्र रचीता मान तुंग जी को ध्याते हैं, सोभागय सागर जजंग सभी भक्त जन मंगल भावना भाते हैं प्यार हो सत्कार हो एत्बार हो तुमारा सब के सुख में मेरा सुख हो करुना की धारा सब के सुख में मेरा सुख हो करुना की धारा हो आत्मा पर तेरा ही तेरा यूही बीत जाए जीवन मेरा सुख मेरा यूही बीत जाए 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 महानुभाओं आज से प्रवचनमाला का सुखारम हो रहा है और सुखरम के दिन ही बिसे रखा अपने कि मंदिर जी में कैसे जाना चाहिए और मंदिर जी में क्या क्या करना चाहिए निश्यत रूप से पहले दिन का भी सई ही मंदिर का क्यों रखा क्योंकि सबसे पहले यदि इंसान जनम के बाद कहीं जाता है तो ऐस जिन मंदिर ही होता है कोई भी शंप्रदाय में जनम ले बेक्ती चाहे जैन हो चाहे किसी भी धर्म में हो सबसे पहले जनम लेने के बाद इंसान कहां पर जाता है जिनकी वह आराधना करता है जिनकी पूजा करता है कभी भी ध्यान रखना आज बरतमान में आदमी कितना भी संस्कृतिक छोड़कर संस्क्रति को छोड़कर प्रकृति को छोड़कर विक्रती में जी रहा हो लेकिन सबसे पहले बच्चा जाता है तो मंदिर जाता है कभी भी कोई भी माँ अपने 40 दिन के बच्चे को लेकर फ्लिमी थेटर नहीं गई कभी भी कोई माँ अपने 40 दिन के बच्चे को लेकर साधी मिने गई कभी भी कोई माँ अपने 40 दिन के बच्चे को लेकर किट्टी वाटी मिने गई कभी भी कोई पिता अपने 40 दिन के बच्चे को लेकर अपने फ्रेंडों से मिले नहीं गया लेकिन सबसे पहले हर मा, हर पिता अपने बच्चे को 40 दिन के बाद लेकर गया तो है जिनमंदिर गया, यह शुरुआत कहां से होती है, जिनमंदिर से होती है इसलिए प्रारम भी हमने क्या किया, मंदिर से तो कुछ बाते हैं, सबसे पहली बात कि घर से निकलते समय जब हम जिन मंदिर के लिए घर से निकलने का प्रयास कर रहे हैं तो हमारे भाव कैसे हो पहले के समय में तो लोग जब घर से चलते थे हातों में मुठी में चावल होते थे नंगे पैर मंदिर आता था आदमी और रस्ते में पतित पावन मेरी भावना दसन इस्टोत आदी आदी को परता था और जब आप घर से निकलते हो और उस समय यदि बच्चा घर से निकलते समय इस्कूल का बैग टांगे हुए है तो लोग क्या समझते कहा जा रहा है इस्कूल जा रहा है और यदि कोई आफिसर आफिस में काम करने वाला है कोट लगाई है टाई लगाई है और अपने आफिस का बैग लिए हुआ है तो लोग क्या समझते कहा जा रहा है आफिस जा रहा है अर्था आपकी भेश-भूसा आपकी सकल सूरत बता देती है इंसान को आप कहा जा रहे ही हो तो मंदरी की पहचार यही थी कि घर से निकलता था हाथ में चावल के दाने होते थे और मंदर के लिए नंगे पैर कई लोग धुद्धुबट्टे पहन के महिना मंदरी के बस्तरों में पहन के जाती थे लेकिन आज परिस्थी ऐसी है कि बिजी लाइफ में इंसान मंदरी के समय को सेट करना चाहता है यह बड़ी मुर्खता है यह बड़ी आदमी की ना समझी है कि हम अपने बिजी लाइफ में मंदरी का समय सेट करना चाहते है अरे भाई यह मंदरी का समय ही आपके जीवन को सेट करता है क्योंकि आप 24 घंटे घर में रहते हो लेकिन मंदिर में आते हो जबी तो कहते हो कि हे भगवान मेरी शमश्या का समादान हो जाए घर में क्यों नहीं कहते हो क्योंकि आपको पता है कि मंदिरी स्थान है तो मंदिर में जब आप आएं तो चाहे आप गाड़ी से आ रहे हो चाहे आप कैसे भी आ रहे हो आपको यह प्रयास करना चाहिए कि घर से मंदिर आते समय यदि आपको कैसेड भी सुनना है तो भक्तमबर जी की सुने मेरी भावना की सुने प्रुपतित पावन की सुने मोबा करेंगे तो ऐसे आउलोकन करेंगे लेकिन इंसान घर से अपने टेलीफोन चालू करता है और मंदिर के पास आता है डाइबर करता सर मंदिर आगे उतर जाओ क्यों क्यों कि आदमी को समझी नहीं जा कहा रहा है आपको कुछ सोचना पड़ेगा और यह काम रोज नहीं कर सकते तो कम से कम आप अश्चमी चोदस को रभीवार के दिन यह नियम तो लेलो कि मैं अपने जीवन में कम से कम हपते में एक दिन मंदिर का होकर ही रहूँगा मंदिर जाते हो तो मंदिर का होकर जाओ लेकिन यहां तो खाते पीते चलते रहते हैं कुछ लोग तो मंदिर इसले जा रहा हूँ, डेरी पड़ रही है स्वे दूद ले रहा हूँ, लेकिन लोग क्या बोलते हैं दूद लेने जाता हूँ, स्वब मंदिर चला जाता हूँ बाद दो नहीं, लेकिन भाव का फरक है तो मंदिर जाए मैंने आपको बता है कि भूस सारी लोगों को मैंने नियम देर रखा है यह मेरी बात को सुनने लोगों ने अपने जीवन में परीवर्तन किया है क्या परीवर्तन किया है? कि आप जब घर से मंदिर आते हो 80% 90% लोग मंदिर गारी से आते है प्रयास करें कि आपका घर मंदिय से चाहे 20 क्लमट दूर क्यों ना हो, आपका घर मंदिय से 10 क्लमट दूर क्यों ना हो, लेकिन मैने में, साल में, एक बार अपने घर से नंगे पैर पैदल चलकर मंदिर आने का प्रयास करें, आपको साक्षा संभे सिखर जी के दर्शन का पु सम्मेश सिखर की बंदा तो जब होगी जब तुम अपने घर को सम्मेश सिखर बनाओगी तो प्रयास करें महीने में एक बार, साल में एक बार, कम से कम, चाहे मंदिर आपका दस कदम पे हो, चाहे सो कदम पे हो, चाहे हजार कदम पे हो, चाहे दस किलमेटर हो, चल के तो आओ, अब आप कोगे मारा 10 km के साथ नहीं चल सकते कोई बात नहीं आद 2 km चलो फिर गाड़ी मेट चलो अगले दिन उस दो से आंगे चलना फिर गाड़ी मेट जाना ऐसे करते करते 6-7 दिन में पूरा संकलब कर ले लेकिन करना जरूर मंदिर में आते हैं तो मंदिर में आने के बाद यदि आप गाड़ी से आ रही हैं मैंने कई बार प्रोचनों में कहा है और भूस सारी लोगों ने मेरी बात को सुनकर यहां भी पंकज भाई ने कई बार प्रयोक चालो भी कर दिया मैंने क्या कहा कि जब आप गाड़ी पे आते हो तो जो आपके जूते चपल हैं उनको गाड़ी में छोड़ना पहले तो आपको चपल जूते पर के निया ममताजी बठी एक घर से चलती हम कहीं पर भी रहते हैं तो चपल जूते छोड़के घर में आते हैं क्यों? क्योंकि मंदिर के लिए जा रहे हैं आप नंगे पैर जाओगे तो कहीं ना कहीं आप से लोग कुछ ज़रूर लेंगे कि भाई इन नंगे पैर क्यों जारा है। कोई बात नहीं, दंगे पर नहीं आ सकते हैं, तो इतना तो करो कि मंदिर के अंदर जब प्रवेश करने वाले हो, तो मंदिर के बाहर अपनी गाड़ी में आप जूते चपल को खोल दो, उससे दो फाइदे हैं, एक तो खोएगा भी नहीं सामान, और दूसरा बाद में जाने म और सबसे बड़ा फाइदा यह होगा, यह वही जूते चपल हैं, जिनको पहन के आप टॉलेट में जाते हो, होटल में जाते हो, साकाहरी मासाहरी लोगों से मिलते हो, और वही जूते चपल को आप मंदिर के गेट के अंदर ले जाते हो, मंदिर के गेट के अंदर बाहर तक लाते हो ना मंदिर का परिशर हो गया और उस परिशर को आप क्या कर रहे हो जाने अंजाने में असुद्ध कर रहे हैं वैसे मंदिर में तीन दौर होते हैं कितने दौर होते हैं तीन दौर होते हैं कौन-कौन से तीन दौर होते हैं एक होता है प्रिवेश दौर दूसरा होता ह मुक्opf द्वार और तीसरा होता है गर्बगरह का द्वार कौन को ज ता एक होता है प्रिवेस द्वार आप तो मैं कैसे समझाओ तिजाराजी का समझळगाए तिजाराजी मुझे इन जिए कि तिजाराजी का जो में गेट है मानिस्तम के सामने वो क्या है प्रवेस द्वार है वहाँ पर जेनी क्या करमचारी क्या सफाई वाला क्या हर कोई पहुँच जाता है कोई रोक टोक नहीं है तो प्रवेस द्वार तो प्रवेस कलिए होता है कि हर कोई वहाँ पर पहुँच जाता है उसके बाद में होता है मुख द्वार जो मानि कि बस तुको रखकर इन सब को करते हो लेकिन आपको एक बात कहना चाहता हूँ कि जो मेरे भाई बिड़ी सिर्ट तमाकू पीते हैं लेकिन उनके पेकेट में तमाकू की पुड़िया रखी रहती है और वह मंदिर चले जाते हैं जूते उतार रहे हो मुझे उतार रहे हो कई बार करते हैं लोग नमस्तु करते हैं सिर्ट का बंडल बहां निकल जाता है होता है उपर वाली जिम में जो भी रहे हो नीचे गिरता ही है ऐसा मैंने कई बार देखा है कि आदमी जुकता है और अंदर से बड़ी निकल रही है तम बढ़े हो तो जहां जूते चपल खोले तो तो तुम करता था दौर की बाद चल रही है कि पहला प्रिवेस दौर कि वहां से हर कोई इंडरी करता है सफाई करने वाला भी भुजन बनाने वाला भी जळू लगाने वाला भी सब कोई ओ सब के लिए जीब भी प्रष करते हैं घ पहाओ असुद्ध हैं तो भी चला जाए लेकिन जो गर्भ दवार होता है जो तिजाजाजी गर्भ दवार है उसके अंदर परवेश कोन करता है जो धोती दुपट्टे पहन कर यदि कहीं मंदिरों में महलाओं की बेवस्ता है तो महलाओं सुद्ध बस्तर पहन कर वहां पर अंचती है ये तीन दौर मंदिर के होते हैं लेकिन बंतरवान मैं मंदिरों में ही न भ्रॉस्ता तो जो मुख़द्वार है प्रवेश दौर है उसको ही मुख़द्वार बानते हैं तो प्रदेख व्यक्ति को ये चाहिए कि कम से कम नंगे परनी आरे कोई बात नहीं लेकिन चपल जूते को हम क्या करें अपनी गारी में छोड़ दें जिससे क्या होगा एक तो खोने का डरनी छाटने का डरनी और मंदिर में कम से कम असुद्धी तो नहीं आएगी जो असुद्धी टोइलेट में जारी है लेटरिंग में जारी है जनपानी में जारी है, सब्जटा जारी है वह असुद्धी कम से कम मंदिर में आपके मध्यम से तो नहीं आएगी मेरे बोलने से, हजारों लोग सुनते है यदि दो लोग भी आप अमल करते हैं तो मेरा बोलना सारता क्या, कि दो लोग की गंदगी तो कमसर साफ होगी और दो को देखकर 20 होंगे और एक बात ध्यान रखना आज जो आप करते हो उसका असर सब लोगों पर पड़ता है और यदि कोई प्रतिश्चित बिक्तिव कार करता है तो सारे लोग उसको अपनाने का कार करते हैं तो जूते चपल को आप उतारिए उसके बाद में क्या करते हैं मंदर में आने के बाद सबसे पहले आप क्या करते हैं जूते मोझे चपल उतार के क्या करते हो आप पैर कोध होते हो हाथ कोध होते हो कैसे पानी से कैसे पानी से छने हुए पानी से पानी के बस्ते हमात आउंगा, नी, तो एक टौपिक में एक गटड़ लग जायेगा भी, तो क्या है? छने हुए पानी से, कभी जो छना पानी में लगा हुआ है, तंकी रखी हुए होती है, कभी आपने तंकी का धक्कर उठा कर देखा, क कभी उठा कर देखना। आप कभी तो तंकी का धक्कन उठाकर देखोगे तो लगेगा कि भाईया ये पानी कैसा है क्यों आपने तो नल खोला पैर को धोया और चल पड़े तो जब आप अपने पैरों को धोते हो तो पैर को धोते समय कहां दिखना चाहिए उपर की नीचे नीचे क्यों यदि कोई ची चीटा चल रहा हो जीव हो तो इसकी हिंसा भी पैर धोने करा ना हो जैसा ही आप नीचे पैरों को देखते हो तो कितने पैरों को देखते हो कई तरह से लोग पैरों को देखते हो तो जल डालते हो तो उस समय आपका भाव क्या होता है कि मेरे दोनों पैरों को हम सख्षकर ल की और देखते हैं तो दोनों पैर आप से कहते हैं कि जिस तरह से जिस तरह से तुमने मुझे धो लिया कब तक के लिए धोया जब तक आप मंदिर में हो और जैसे बहार निकलो कि बापिस आपके पैर असुद हो जाएंगे जिस तरह से आपने मुझे अपने दोनों पैरों को उसी तरह से पैर आपसे मुख भासा में कहते हैं कि जब तक मंदिर में रहो जब तक जैसे जूते चपल को बाहर छुड़ा है अपने पैरों के दोनों पैरों के गंदगी को बाहर छुड़ा है तब तक अपने मंदिर के अंदर रहो जब तक अंतरंग परिणाम में जो राग देश चल रहे हैं उनको भी गेट के बाहर छोड़ कर जाना राग देश को लेकर उपर मज जाना लेकिन हम लोग क्या करते हैं तन को भी सुद्ध कर लिया काया को भी सुद्ध कर लिया बचन को भी सुद्ध कर लिया जिनकी बेदी के निचे चिन्न है, क्या चिन्न है? सीर और गाएं एक साथ पानी पी रहे हैं अर्थाथ भगवान महावीर शौमी के शमोशन में जब भगवान महावीर शौमी तबश्या करते थे तो अहां पर सीर और गाएं बैठ कर एक साथ पानी पी सकते थे तो आप सीर गाएं तो नहीं हो जन जन को संस्कार देत गुरु सोभग सगर जी हमारे हैं देवा हो गुरु देवा देवा हो गुरु देवा उनके चण्णों में मन से वचन से काय से बड़ी भगती भाव पूर्वक जलादी अर्गम निर्पाम तेम स्वाहा इस कारिक्रम के पुन्यार जक हैं संयूजग सचिन जैन पुनीत जैन सुनील जैन सदस्यगण अतुल जैन पंकर जैन सुभाष जैन कुनाल जैन अजय जैन मितेश जैन नवीन जैन महला मंडल प्रधान कविता जैन कोशा ध्यक्ष स्वाधी जैन